दोस्तों, जैसे कि parambir singh ने कितना बड़ा बॉम्ब फोड़ा एक चिट्ठी लिख के, जिसके अंदर वो सीधा एक गंभीर आरोप लगाते हैं होम मिनिस्टर Anil Deshmukh के ऊपर कि वो 100 करोड़ की वसूली कर रहे हैं। ये बहुत अच्छे से वसूली सरकार बन चुकी है, जिसके अंदर Uddhav Thackeray का जिक्र है कि Uddhav Thackeray ये जानता था, शरद पवार ये जानता था, उसके बाद भी इन्होंने कुछ नहीं किया। और आज ये भैया चिट्ठी जाने के बाद भी उद्धव चुप है, बिल्कुल चुप है Uddhav Thackeray. तो आप यहां पे एक चीज समझ रहे हो कि ये व्यक्ति जो चीफ मिनिस्टर है, एक सौ करोड़ का इतना बड़ा घोटाला चल रहा है हर महीने का, तो एक कितने करोड़ का होगा? और ये तो सिर्फ एक भैया एपीआई के द्वारा, sachin waze के द्वारा किया जा रहा है। और कितने होंगे, और कितने करवा रहे होंगे होम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर भैया यहां पे बैठ के अपनी जेब में कितना ले रहे होंगे? ये क्या चल रहा है? जो चीफ मिनिस्टर जानता है, एनसीपी सुप्रीमो शरद पवार जानता है, ये सब बैठ के यहां पे जान रहे हैं कि क्या पूरा ये चल रहा है मामला, लेकिन उसके बाद भी कोई एक्शन नहीं लेते इनको बताने के बाद भी, तो ये गंभीर है। यानी आज Uddhav Thackeray चुप क्यों हैं इतना कुछ हो जाने के बाद? क्या ये यहां पे पैतरा चल रहे हैं? क्या ये इनके द्वारा रची गई साजिश है कि एनसीपी को घुटनों पे लाना? क्योंकि शिवसेना तो भैया बदनाम हो चुकी है सुशांत के केस के बाद से, जैसे कि आप देख रहे हो कितनी बुरी तरह उस पर अटैक, उसके बेटे के ऊपर अटैक होते पे होते जा रहे हैं। शिवसेना यहां पे हर तरह से एक्सपोज हो चुकी है कि यह सरकार एक ऐसी सरकार है जो गलत है, लेकिन यहां पे एनसीपी बच रही है। तो शिवसेना ने क्या, यहां पे Uddhav Thackeray ने एक पैंतरा चला है कि तुम लोग अगर मेरे ऊपर आओगे तो देख लो मैं तुम्हें लेके डूबूंगा। कि यहां पे ये चुप्पी ये दर्शा रही है कि एनसीपी झुक जाए, जब उनके ऊपर अटैक होगा, पॉलिटिकल अटैक होगा, तो एनसीपी को यहां पे झुकना पड़ेगा। तो Uddhav Thackeray का कोई मत ही नहीं आया अभी तक। ये उसी तरह से जैसे भैया यूपीए के टाइम पे मनमोहन सिंह एकदम म्यूट चले गए थे, सोनिया गांधी सरकार चला रही थी, या फिर वही मैंने कहा ना सोनिया गांधी सरकार चला रही थी, तो क्या यहां पे सोनिया गांधी सरकार चला रही है? Uddhav Thackeray मनमोहन सिंह की तरह भैया शांति प्रिय उसमें जा चुके हैं कि अब इनके मुख से कुछ निकलना बंद हो गया है। तो यहां पे यह विषय गंभीर है कि क्या यह साजिश चल रही है, ये भैया सोनिया के द्वारा संचालित है, या फिर यहां पे इनकी साजिश है शरद पवार एनसीपी को घुटनों में लाने की कि बेटा मैं जाऊंगा तो तुम्हें साथ में लेके जाऊंगा। ये बहुत गंभीर है दोस्तों, समझो। सरकार तो गिरेगी बट बदनामी सिर्फ मेरी क्यों हो, तुम्हारी हो। अगर ये सरकार गिरती है तो मेरे पे क्यों आए, तुम पे आए। ये बहुत अच्छे से एक स्ट्रेटेजी इन्होंने चल दी है जहां पे ये खुद को बचाने की हर संभव कोशिश कर रहे हैं, बट वो ये ना सारे चोर एक दूसरे को एक्सपोज कर देंगे और अंत में ये सारे के सारे चोर जेल में सड़ेंगे। ठीक है, आप भाई इतना बड़ा साजिश कांड चलते हो, मनसुख हिरेन को मार देते हो, आपका बेटा भैया कोरोना वायरस बोल के दुबक के बैठ चुका है, आप इतने बुरे फंस रहे हो, आपके मुंह से कुछ निकल नहीं पा रहा है, आपके भैया मंत्री संतरी सबके सब भ्रष्ट हैं, आपका जो पुलिस तंत्र चल रहा है इसके अंदर बैठे अफसर भैया भ्रष्ट हैं, गलत कामों में ये बैठे हैं, और उसके बाद आप ये अपेक्षा करो कि भैया इंसाफ मिलेगा। भारत की आम पब्लिक ये सोच के जाए पुलिस स्टेशन की भैया हमें इंसाफ दिया जाएगा, नहीं। जब हम सुन रहे हैं ना महाराष्ट्र की पुलिस अरे गर्ल्स हॉस्टल में घुस के बच्चों के लड़कियों के कपड़े उतरवा के उनको नचवाती है, क्या अपेक्षा करोगे? ये है ये पुलिस। जब एक लड़की के साथ ये पुलिस ही रेप कर रही है तो क्या अपेक्षा करोगे आप? तो भैया इनको घूसखोर, भ्रष्ट सब तो बना दिए हो। तो बहुत ज़रूरी है आज का जो यूथ है उनको अवेयर होना बहुत ज़रूरी है, वो सही रास्ते पे चले, ये बहुत ज़रूरी है। क्या है ना, इस जीवन में आपको ऑप्शन मिलेंगे सही रास्ता गलत रास्ता। गलत चुन लिया तो ऐसे बन जाओगे, सही चुन लिया तो ईमानदारी की तरह सही आवाज उठाओगे और जीवन में खुश रहोगे, दुखी नहीं रहोगे। तो ये बहुत ज़रूरी है कि ऐसा ना बनना, पैसा भ्रष्ट इतना इसके पीछे भागोगे तो अंत में दुखी रहोगे और जेल में ही सड़ोगे। इन सबका अंत निश्चित है, बहुत जल्द बुरा वाला अंत निश्चित है। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही है। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हो सभी के साथ, जिससे वो भी इस जानकारी से अवगत हो सके। आप मेरे को Facebook, Twitter, इंस्टा पे फॉलो कर सकते हो, वहाँ मुझसे जुड़ सकते हो। जो मेरा यूज़र नेम है आपको नीचे स्क्रीन पे दिख जाएगा। जय हिंद।